नमस्कार दोस्तो स्वागत है हमारे चैनल पर आपका तो दोस्तो आपको बता दो WhatsApp की जगह यह Government एप इस्तमाल किया जाएगा है जी हां दोस्तो भरत सरकार WhatsApp जैसी एप बनाने जा रही है जिसका नाम है GIMS जिसका मतलब है Government Instant Messaging एप और GIMS एप आपको Play Store और Android App Store दोनों पर मि जाएगा Ministry of Electronic Information Technology के अंदर आने वाला National Informatics Center इस एप पर काम कर रहा है और उमीद है इस साल के अन तक पूरी तरह बनकर तयार हो जाएगा खास बात यह है GIMS एप को ज़्यादा तर सरकारी करमचारी और सरकारी अधिकारी ही यूज कर पाएंगे और यह एप केवल Inter Government Communication के लिए ही डेवलप की जा रही है State Government और Central Government के सभी करमचारी को आपस में Connect रखने के लिए Message Sharing और Data Sharing के लिए केवल GIMS एप का ही यूज करना होगा भारत सरकार का यह कदम सरकारी कामकाज की गोपनियता को बनाए रखने के लिए है क्योंकि WhatsApp पर काफी Texas जैसे Cyber Attack हुए हैं जिसमें लाखों लोगों की जासूसी की गई थी और Data भी चोरी हो गया था ऐसे में सरकारी कामकाज को कोई खतरा ना आए इसलिए भारत सरकार ने Ministry of Electronics and Information Technology के अंदर गत आने वाले NIC केरला को GIMS एप बनाने का जिम्मा दिया है खबरों के अनुसार GIMS एप की टेस्टिंग चल रही है और इसमें 17 सरकारी और्गनाईजेशन हिस्सा ले रही है जिसमें Ministry of External Affairs, ग्री मंत्राले, भारतिय रेलवे और भारतिय नेवी जैसी भी संस्ताय हैं इसके अलावा State Government of Odisha और गुजरात सरकार भी इसमें सामिल है इसमें अभी तक कुल 6600 सरकारी अधिकारी GIMS एप टेस्टिंग का हिस्सा है और 20 लाग से ज़्यादा मैसेज भेज चुके हैं और रिसीब कर चुके हैं ताकि एप के जरिये भेजे गए मैसेज की जासूसी ना आरे वीडियो को लाइक करना शेर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद